एसेस करना सिखाएँगे, इवैल्यूएट। असेसमेंट मतलब किसी को जज करना, जज करना, उसके personality के बेसिस में हम जजमेंट दे रहे हैं कि वो आइदर गुड पर्सन है या बैड पर्सन है, उसके पास ये चीज़ का कैलिबर है या उस वर्क का कैलिबर है। तो personality में जो पॉइंट आता है, फर्स्ट हम introduction देंगे, then characteristics, then factors, assessment. अभी देखो जो previous questions already I had taught in many sessions जो भी था, तो उसमें आपने सेम पैटर्न में ही क्वेश्चन आंसर लिखा था। जिनको पैटर्न याद नहीं है फिर से याद दिला रही हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल introduction देना है, देन आपको थोड़ा सा मीनिंग देना है, देन डेफिनेशन। कोई बच्चा कंफ्यूज हो रहा होगा कि मैम बुक में कहीं पर डेफिनेशन आगे है, मीनिंग पीछे है। ओके, इट्स ओके, फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ डेफिनेशन एंड मीनिंग में ही वो चेंजेस होता है, प्लेस चेंजेस हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट कंसेप्ट से पहले मीनिंग डेफिनेशन को खत्म कर देना। हिंदी बच्चे आप लोग भी हेडिंग्स दे सकते हो डेफिनेशन मीनिंग का, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, इंग्लिश में दे सकते हो। अभी इसके बाद का रहता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स। अभी, अ, अगर कंसेप्ट नहीं समझ आ रहा है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स के पॉइंट्स रहते हैं उसी को अगर एक्सप्लेन कर दो, थोड़ा एक्सपैंडिंग फॉर्मेट में हम अगर ले जाए, so that is total concept. वही होता है टोटल कंसेप्ट। जैसे कि आप लोगों ने कल कोई एक मैम ने पूछा था कि मैम कैरेक्टरिस्टिक्स एंड नेचर ये दोनों पॉइंट सेम है क्या? ऑब्वियस सेम है, ये ऑलरेडी मैंने बोला है कि ये दोनों पॉइंट सेम है। इसी के अंदर आपको एक्सपांडिंग फॉर्मेट में अगर लिख दो तो कंसेप्ट बन जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट introduction में द वर्ड personality, अच्छा मुझे एक, अ, कोई भी ऑन करना माइक को एंड बोल दो कि स्क्रीन विजिबल है कि नहीं है। Is the screen visible? Okay, thank you, thank you, thank you. चलो ओके, थैंक यू। ओके देखो, the word personality comes from the Latin root. कल का एक पॉइंट पढ़े थे हम, क्या पॉइंट पढ़े थे, कौन सा पॉइंट पढ़े थे जो लैटिन वर्ड से आया था बताओ? एडोलेसेंस। एडोलेसेंस वर्ड जो उसका रूट है, उसका जो रूट है, उसका जो नींव है, कहाँ से आया है? लैटिन वर्ड से आया है। एडोलेसियर, एडोलेसियर मीन्स टू ग्रो, ग्रो करना, बड़ा होना, मैच्योर तक हो जाना, टिल मैच्योरिटी हम ग्रो करेंगे। तो वो पॉइंट को हमने एडोलेसेंस बोला था। वैसे ही यहाँ पे और एक नेक्स्ट लैटिन वर्ड में आ गया personality वर्ड, लैटिन वर्ड से आया है personality वर्ड। अभी मैं इस पे प्रेशर क्यों डाल रही हूँ कि मैंने एडोलेसेंस का फिर से आपको रिकॉल करवाया, बिकॉज क्वेश्चन दो तीन चीज़ है, जस्ट लाइक कॉग्नोसियर, अ, पेडागॉजी, देन आपका ये वर्ड हो गया personality. ये जो जितने वर्ड्स हैं ना, ये सारे आइदर ग्रीक लैटिन वर्ड से आए हैं, ठीक है, has been derived from the Greek और लैटिन वर्ड्स। तो इसको रिमेंबर करना इंपॉर्टेंट है। ऐसे टाइप के क्वेश्चन एक आध आपको श्योर मिलेंगे ओटेट के एग्जाम्स, स्पेशली ओटेट के एग्जाम्स में। मैं मेंशन कर रही हूँ कौन से एग्जाम में क्या आता है, ओटेट के एग्जाम्स में। अभी चलो, the word personality comes from Latin root persona, ठीक है, persona, persona means mask, persona means mask, मुखौटा, मुखौटा, ठीक है। आप कभी भी देखो कहीं पे अगर, अ, मास्क गेम होता रहता है या फिर कहीं पे पार्टी में आपको बोला जाता है कि ऐसे टाइप के मास्क को वेयर करना है फेस पे एंड आना है, तो आप लोग मास्क लेते हो, सो दैट इज मुखौटा। एक दिन के लिए आप डिफरेंट पर्सन्स रहते हो। वैसे ही आपका personality डिफरेंट वर्क के लिए अलग-अलग रहता है। डिफरेंट फील्ड में आप डिफरेंट personality के साथ रहते हो। जैसे कि आपका personality आपके पेरेंट्स के सामने जस्ट लाइक कैजुअल रहता है, आप उनके बच्चे हो, अभी तक भी छोटे ही रहोगे एंड उनसे लाड प्यार करते रहते हो। सिमिलरली अगर आप एक टीचर हैं, स्कूल में आपका वो personality चेंज हो जाता है। नॉर्मली हम लोग थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, डिसिप्लिन्ड हो जाते हैं एंड हमारा वेल जेस्चर्ड के साथ हम स्माइलिंग फेस के साथ बच्चों को ग्रीट करते हैं, पढ़ाते हैं। तो देखो personality में वेरिएशन कितना आया, व्यक्तित्व में कितना वेरिएशन आ गया। वैसे ही हमारा जो रोल है, रोल को हमने डिजाइन किया है डिफरेंट वर्क के साथ। ये जो डिजाइन हुआ वर्क के साथ, जो डिजाइन हो गया, उसी को हमने personality और व्यक्तित्व बोल दिया। ये लैटिन वर्ड से आया है, आपको याद रख लेना है। सो, ये दुनिया में ना सारे जितने लोग हैं उनके फेस पे एक चेहरा रहता है, मतलब मुखौटा रहता है, मास्क रहता है। अभी हम आपके सामने है कि नॉर्मल है, एक, अ, डिसिप्लिन में हमें आपको पढ़ाना पड़ेगा। मे बी मैं अपने फैमिली के सामने वैसा ना रहूँ, बहुत कैजुअल रहूँ, बहुत हैप्पी मोमेंट्स वाला स-, अ, पर्सन रहूँ कि ऑलवेज स्माइल करता रहे या कुछ करता रहे। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग personality होते हैं। तो ये वर्ल्ड में सारे पर्सन्स के चेहरे पे और एक चेहरा रहता है, मुखौटा रहता है, ठीक है। Personality is defined as a unique set of traits. What do you mean by traits? Traits means characteristics और फैक्टर्स। अभी, अ, जेनेटिक्स या हेरिडिटी वर्ड तो आप एक्वेंटेड हो चुके होंगे, बार-बार मैं बोलते रहती हूँ। तो ट्रेट्स ये क्वेश्चन था, शॉर्ट क्वेश्चन एमसीक्यू एच स्टेट में, हरियाणा टीटी, ठीक है, हरियाणा के जो टीटी में आया था। ट्रेट्स मतलब क्या है, ट्रेट्स मतलब क्या है, तो वहां पे मेंशन हुआ था ट्रेट्स मतलब कैरेक्टर है।
कैरेक्टर है, ठीक है। आंसर को भी याद रखो, ट्रेट्स मतलब कैरेक्टर है। तो यहाँ पे आपका जो यूनिक सेट ऑफ कैरेक्टर्स हैं, कुछ कुछ ऐसे कैरेक्टर्स जो कि आप, अ, डेफिनाइट वर्क के टाइम पे ही आप उसको शो करते हो, तो उसी कैरेक्टर को हम personality बोलते हैं, personality बोलते हैं। And traits and characteristics same points हैं, कोई पर्सन उसको अलग वैसे भी ले सकता है। आप बोलोगे मैम यहाँ पे दोनों ही मेंशन्ड है, तो हमने ट्रेट्स को यूनिक सेट ऑफ कैरेक्टर बोला एंड नॉर्मल कैरेक्टर्स को भी यहाँ पे मेंशन किया। सपोज मैं हर दिन खाना खाती हूँ, मुझे कुछ खाना पसंद है, कुछ खाना नहीं पसंद है, बट स्पेसिफिक कुछ वर्क के लिए मुझे एक चीज़ खाना पड़ेगा एंड वो मेरा फेवरेट भी है, ठीक है, तो वो मेरा यूनिक कैरेक्टर हो गया। तो unique set of traits and normal characteristics and relative stable of time with relative, sorry, relative stable of time, मतलब जो भी टाइम पीरियड है उसी के साथ वो कैरेक्टर शो होगा आपको, जो टाइम पीरियड गिवन है उसी के साथ वो कैरेक्टर आपको शो होगा, ठीक है। तो इस चीज को हमने बोल दिया personality. अगर हमने डेफिनेशन पे ध्यान दिया, ठीक है, please mute off your microphone first, मैं बार-बार नहीं बोल सकती, प्लीज माइक्रोफोन को बंद कर दो। अगर मैं शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए बोलूं, मतलब कुछ टाइम पीरियड है आपको and okay, over the short term our personalities are relatively set और स्टेबल। अभी देखो ये लाइन समझ लेना, आप बोलोगे मैम यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गया, तो आप थोड़ा बहुत उसको रिड्यूस कर सकते हो, क्योंकि मैं एक्स्ट्रा लाइंस लिखती हूँ उससे आप कुछ काट के भी लिख सकते हो। एग्जाम में ऑलरेडी क्या हो जाता है ना, आपके माइंड से वो पॉइंट्स चला जाता है, राइट, वो पॉइंट्स चला जाता है। तो यहाँ पे पॉइंट है कि over the short term our personalities are relatively set और स्टेबल। अगर आप एक चीज को बार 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 प्रैक्टिस करते हो तो वो आपके कैरेक्टर में आ जाता है एंड वो आपका आदत बन जाता है। सो, आदत को यहाँ पे हमने personality के बेस पे स्टेबल कैरेक्टर बोल दिया। क्या बोल दिया? स्टेबल कैरेक्टर। जो कैरेक्टर फिक्स्ड, सॉरी, फिक्स्ड हो जाता है उसको हमने बोल दिया स्टेबल कैरेक्टर। जो कैरेक्टर फिक्स्ड हो जाए, फिक्स्ड हो जाए over the time period, over the time period, ठीक है, टाइम पीरियड के साथ जैसे जैसे समय गुजर रहा है उसके साथ एक कैरेक्टर आपका फिक्स हो जाएगा। सो डेफिनेशन यहाँ पे लॉन्ग टर्म personality का है। अगर लॉन्ग टर्म personality को देखते हैं कि समय के साथ कुछ चीज बदल रहा है, तो आप बोलते हो ना मेरा ये कैरेक्टर बचपन में था, ये कैरेक्टर अभी नहीं है, ठीक है, कुछ कैरेक्टर मेरा बचपन में था बट अभी नहीं है, तो वो लॉन्ग पीरियड का है। तो दो टाइम का, सॉरी, दो टाइप का आपका क्या होता है, personality होता है। दो टाइप का आपका personality होता है या दो प्रकार के आपके व्यक्तित्व होते हैं। एक होता है जो कम समय के लिए हो, दूसरा होता है जो ज्यादा समय के लिए हो। दीर्घकालीन होता है, एक क्षुद्रकालीन होता है, मतलब जो हम बोल सकते हैं कि समय कम है तो वो कैरेक्टर आपके आदत में बन गया, कुछ दिनों तक रहा, देन वो चला गया। और एक कैरेक्टर रहा जो कि दीर्घकालीन बोल रही हूँ या लॉन्ग टर्म बोल रही हूँ। सपोज कोई कैरेक्टर बचपन में था, आपको हैबिट था, आप डांस करते थे, बट कुछ, अ, सिचुएशन खराब हो गया, फैमिली का इशू हो गया, सो that आप बड़े होने के बाद डांस और नहीं करते हो, तो वो आपका क्या हो गया, वो कैरेक्टर चेंज हो गया, वो कैरेक्टर आपका चेंज हो गया। तो personality may change over the long period of time, personality may change over the long period of time. समय के साथ साथ, ज्यादा समय के साथ ये कैरेक्टर आपका चेंज हो सकता है, ठीक है। सो दो याद रह गया, एक हो गया आपका शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए, एक लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए। शॉर्ट टाइम वाला कुछ टाइम तक रहेगा, देन आप भूल जाओगे। लॉन्ग टाइम वाला पहले था बट अभी चेंज हो चुका है टोटली, टोटली आपका personality में वेरिएशन आ चुका है, आप अलग पर्सन दिखते हो। चार साल पहले, छः साल पहले आप बहुत ही ज़्यादा अपने स्टडी को लेके कंसियस थे, बट अभी आफ्टर मैरिज या फिर आफ्टर मैरिज के बाद बहुत काम में बिजी हो गए, सो that आप उतना ध्यान नहीं दे पाते। ये भी एक कैरेक्टर चेंज हो गया, कैरेक्टर चेंज हो गया, मतलब आप एक personality से दूसरे personality में चेंज हो रहे हो, याद रखना। अभी देखो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन डाल दिया है। डेफिनेशन यहाँ पे दो है, ठीक है, दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, बट जो अच्छा लगे मैं यहाँ पे प्रेशराइज नहीं करूंगी, आप नेट से भी ढूंढ के अगर छोटा-छोटा personality का डेफिनेशन मिलता है तो वो भी दे सकते हो, वो भी दे सकते हैं, ठीक है। छोटा अगर एक लाइन वाला, सिंगल लाइन वाला, वन लाइनर वाला कोई भी personality का डेफिनेशन मिल जाता है, आप वो भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट जो डेफिनेशन है जेबी वाटसन का, जेबी वाटसन 1930, 1930 में इन्होंने दिया, personality is the sum of activities. मैं यही बोल रही थी बार-बार, जो चीज आप हर दिन करते हो, ठीक है, वो आदत में रहता है। तो personality is the sum of activities that can be discovered by actual observation over a long and a period of time to give reliable information. अगर मैं आज एक काम को प्रेशराइज्ड होके कर दी, ठीक है, बट कल वो काम नहीं करी हूँ, तो वो मेरा personality नहीं है। सपोज आज मुझे अच्छा लगा तो मैंने कुकिंग कर दिया, बाई चांस में वो खाना अच्छा भी बन गया, बट कल मे भी मैं कुकिंग ना कर सकूं, वो खाना अच्छा नहीं बनेगा, तो ये मेरा personality में नहीं आ रहा। ओवर द लॉन्ग पीरियड कुछ समय तक रहना पड़ेगा, कुछ कम समय सही, बट दो महीना, चार महीना, छः महीना, इतना समय के लिए रहना पड़ेगा। वो अगर रहता है एंड वो एक्टिविटीज ज्वाइन होते चलते हैं एंड आप डेली बेसिस पे उसको करते हो, हर दिन लाइफ में कर रहे हो, दिनचर्या जो आप बोलते हो ना उसमें कर रहे हो, तो उसको हम personality बोलेंगे। एंड इसको समझने के लिए कोई पर्सन कैसे चेंज हो रहा है या उसका personality कैसे डेवलप हो रहा है, आप कैसे जानोगे? बाय ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन को हिंदी में कहते हैं अवलोकन।
क्या बोलेंगे? अवलोकन, किसी को देखना। देखना मतलब घूरना नहीं, स्टैरिंग नहीं करना है, आपको देख के उसे ऑब्जर्व करना है, समझना है कि उसमें क्या-क्या बदलाव आया है, तो उसी को हमने personality बोला। अभी देखो ये ओवर ए लॉन्ग पीरियड होता है, कुछ टाइम पीरियड के लिए ही रहेगा तभी जाके आपका personality में चेंजेस आएँगे या व्यक्तित्व में विकास होता है। एंड ये क्या देता है आपको? रिलायबल इंफॉर्मेशन देता है। जो इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो, सबके लिए इक्वल रहता हो, उसको हम रिलायबल बोलते हैं। मतलब सडनली वो इंफॉर्मेशन चेंज नहीं होगा। आज एक इंफॉर्मेशन है, कल वो ही उसी प्लेस में दूसरा कोई इंफॉर्मेशन आएगा, परसों और एक इंफॉर्मेशन आएगा, तो ऐसा नहीं चलेगा। कुछ पीरियड तक उसे फिक्स्ड रहना पड़ेगा, इक्वल रहना पड़ेगा सारे लोगों के लिए, तब जाके हम उसको personality बोलेंगे। ठीक है, अभी देखो और एक है डेफिनेशन एम प्रिंस का, बहुत अच्छा सा नाम है एम प्रिंस। ठीक है, तो एम प्रिंस के अकॉर्डिंग उनका जो आया था डेफिनेशन 1929 में, and personality is a sum of sum total of all the biological innate dispositions, impulses, tendencies, appetites and instincts of individual and the dispositions and tendencies acquired by experience. मतलब देखो ये जो पहला लाइन था, पहला जो डेफिनेशन था अकॉर्डिंग टू जेवी वाटसन, उनका डेफिनेशन सिंपल था जो कि सारे लोग समझ जाएँगे, बट इनका जो डेफिनेशन था ये टोटली बायोलॉजिकल बेस्ड है। तो वर्ड्स मैं कुछ कुछ समझा रही हूँ। Personality is a sum total of all the biological innate disposition. अच्छा, डिस्पोजिशन को सिंपली समझ लो यहाँ पे कैरेक्टर्स, जस्ट लाइक एक, अ, समझ लो कि यहाँ एक बोतल है, ठीक है, एक ग्लास या बोतल है, आप हर दिन उसमें एक कॉइन डालते हो, ठीक है, एक एक कॉइन करके आप हर दिन उसमें डाल रहे हो, क्या होगा, एक दिन ग्लास भर जाएगा। तो जो कैरेक्टर पहले से प्रेजेंट था बट उसमें लिटिल बिट वेरिएशन आ रहा है, लिटिल बिट वेरिएशन आ रहा है, ठीक है। पहले से कौन से कैरेक्टर प्रेजेंट रहते हैं, जो कि आपके पेरेंट्स से आते हैं, जो कैरेक्टर्स आपके पेरेंट्स से आ रहे हैं, बट उसको इन्फ्लुएंस कौन करता है, एनवायरनमेंट करता है। Environment, E N V short समझ लो, एनवायरनमेंट का शॉर्ट है E N V, E N V. तो ये चेंज कर रहा है आपका एनवायरनमेंट में, आपका केमिकल्स हैं, ड्रग्स हैं, न्यूट्रिशंस हैं, फैमिली बैकग्राउंड है, सोसाइटी है, सब कुछ है, ठीक है, वो इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो उसके वजह से इसमें चेंजेस आ रहे हैं। तो अभी जो कैरेक्टर इसके जगह पे आएगा, न्यू कैरेक्टर जो आएगा, उसको हम क्या बोलेंगे, एक्वर्ड कैरेक्टर बोल सकते हो, या फिर बोल सकते हो, अ, नॉर्मली न्यू डिस्पोजिशंस, न्यू डिस्पोजिशंस। अच्छा, अभी कोई चीज़ को बार बार कर रहे हो तो उसको क्या बोलते हैं, टेंडेंसी बोलते हैं, ठीक है। बार बार हम एक ही चीज़ को कर रहे हैं तो हाँ उसका जैसे होता है ना, आपको वोमिट आ रहा है बार बार, तो हम क्या बोलते हैं, उसका वोमिट का टेंडेंसी थोड़ा है, ठीक है। कोई काम आप बार बार रिपीट कर रहे हो तो रिपीटेडली जो होता है, ठीक है, बार बार हो जा रहा है। तो पहला कुछ कैरेक्टर आपके बॉडी में था जो कि बायोलॉजिकल है, जो कि पेरेंट्स से आया हुआ है, उस कैरेक्टर को थोड़ा सा मॉडिफाई करके जब न्यू कैरेक्टर्स आते हैं, न्यू स्टिमुलस के वजह से, इम्पल्सेस के वजह से न्यू टेंडेंसीज और आदत बनते हैं, तो उसको हम personality बोलते हैं, क्योंकि उस वजह से न्यू कैरेक्टर्स आपके बॉडी में डेवलप हो गए, आप न्यू कैरेक्टर्स शो करना स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये एम प्रिंस का है, इसलिए बोली मैं अगर ये बाय चांस नहीं कर पा रहे हो, बाय चांस, बाय चांस नहीं कर पाए तो जेबी वाटसन का लिख देंगे, हो गया। एंड और एक क्या करेंगे, और एक वन लाइनर वाला personality का कोई भी एक छोटा डेफिनेशन लाके लिख दोगे, ठीक है। वो कोई भी, अ, एजुकेशनिस्ट का चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी एजुकेशनिस्ट का चलेगा, वन लाइनर और टू लाइनर जो भी आपको इजी लगे उसको ढूंढ के लिख देना है इस प्लेस में, चले। आपको पता है ये जो पॉइंट्स था ये हमने दो पढ़ लिया, एम प्रिंस का एंड जेबी वाटसन का, तो और एक डेफिनेशन भी गिवन है। सो, मतलब ऑलमोस्ट एक रिसर्च चला था एंड उस रिसर्च में कौन-कौन थे, ऑलपोर्ट थे, इनका नाम अच्छा है, एयरपोर्ट नहीं हुआ, ऑलपोर्ट है। तो ऑलपोर्ट के साथ और भी बहुत सारे पर्सन थे जिन्होंने ऑलमोस्ट 49 डेफिनेशंस को प्रपोज किया था रिगार्डिंग personality. 49 डेफिनेशन, सोचो कितने सारे डेफिनेशंस आ गए। तो उन्होंने बताया personality is a dynamic organisation within the individual of those psychological, uh, sorry, psychophysical system that determine his unique adjustment to his environment. ठीक है, तो personality क्या है, डायनामिक है, डायनामिक है। डायनामिक क्या होता है, अगर एक पर्सन बहुत सारा कैरेक्टर शो करता है, बहुत सारा मल्टीपल कैरेक्टर वेरिएशन शो करता है, तो हम उसको डायनामिक बोले। अगर कोई भी वस्तु, हिंदी में सुन लो, कोई भी वस्तु एक से एकाधिक रूप में जा सकता है, या फिर वो एकाधिक, जस्ट लाइक एग्जाम्पल दे दूँ, इजी समझ लोगे, नागिन, ठीक है, तो वो देखे हो ना, इच्छाधारी नागिन रहते हैं, ड-, डिफरेंट टाइप ऑफ personality को ले लेते हैं या फेस ले लेते हैं, हाँ वैसे ही बिहेव करते हैं, तो वो वैसे टाइप का। तो अभी बोला गया personality is a dynamic organisation, यहाँ पे डायनामिक चेंजेस, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है, ऐसे उसको बनाया गया, ऐसे संस्थाएँ हैं बॉडी के अंदर जो कि बार-बार चेंज होते रहता है, जिसमें वेरिएशन आते रहता है। एंड ये वेरिएशन क्यों आता है, बिकॉज ऑफ बॉडीली जो साइकोफिजिकल सिस्टम है, मतलब साइकोलॉजिकल प्लस फिजिकल। फिजिकल जानते हो, शारीरिक बदलाव, साइकोलॉजिकल आपके मन में जो भी चेंजेस आएँगे, तो ये दोनों के एक साथ वर्क करने से ही आपका यूनिक कैरेक्टर आता है। एंड ये यूनिक कैरेक्टर ट्राई करता है इस एनवायरनमेंट में खुद को एडजस्ट करवाने के लिए, ठीक है। जैसे कि आप फॉर द फर्स्ट टाइम कोई एक न्यू एनवायरनमेंट में जाते हो तो आपको बहुत टाइम लगता है उस जगह पे एडजस्ट करने के लिए। तो उस टाइम पे आपके बॉडी में जो जो चेंजेस आते हैं वही होता है आपका personality, उसी के तौर पे आपका personality बिल्ड हो जाता है, ठीक है। तो ये था आपका ऑलपोर्ट का, जो आपको इजी लगे आप लिख लेना। अभी देखो personality का हमने यहाँ पे क्या दे दिया, characteristics फटाफट से। अभी ट्रेट्स मीन्स भी characteristics है, but unique set of characteristics बोला गया, एक नॉर्मल सेट ऑफ characteristics. अभी देखो personality is an internal process. Internal process मतलब क्या है, बॉडी के इनसाइड होगा। Personality ऐसा थोड़ी चीज है जो बाहर से कुछ खा लिया तो हो गया, नहीं है ना, जो बॉडी के विदिन ही होता है। तो ये internal process that guides behaviour, आपके बिहेवियर को जो बदलाता है या चेंज करता है, ऐसा कुछ प्रोसेस है आपके बॉडी के विदिन होता है। सपोज यहाँ पे एक पर्सन का माइंड दिखा रही हूँ, ठीक है, उसके माइंड में पहले पॉजिटिव पॉजिटिव दो साइन थे, ठीक है। अभी वो बाहर गया सोसाइटी में, न्यू सोसाइटी में गया, सोसाइटी से बहुत कुछ सुना, अ, about different type of topics, gossips, झगड़े दंगे सब कुछ सुना। उसके माइंड में अभी थोड़ा बहुत नेगेटिविटीज भी आ गया, कुछ कुछ तो आगे वो कंफ्यूजन्स में भी है, कंफ्यूजन में भी है कुछ कुछ पॉइंट्स में। तो ये जितने भी उसके अंदर इंफॉर्मेशन आए उसके वजह से उसका कैरेक्टर चेंज होगा कि नहीं, वो जो जो समझ रहा है, रिसीव कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग ही वो इंफॉर्मेशन को अपने माइंड में स्टोर कर लिया, इसलिए उसके बॉडी में चेंजेस आएँगे, उसी के तौर पे वो कैरेक्टर दिखाएगा, अपना बदलाव दिखाएगा। तो इसको बोला गया इंटरनल प्रोसेस। सो हमारे दिमाग के बाहर आप कुछ सोच सकते हो क्या? नहीं। सो दिमाग के अंदर हो रहा है, बॉडी के विद इन हो रहा है, तो इसको हम इंटरनल प्रोसेस बोलेंगे। फिर देखो ऑलपोर्ट फिर आ गए। ऑलपोर्ट का पूरा नाम है गॉर्डन ऑलपोर्ट, गॉर्डन ऑलपोर्ट। अभी बोलोगे मैम इतना कैसे याद रखेंगे, कुछ कुछ अच्छा से याद रखना पड़ेगा बच्चे लोग, आप लोग याद नहीं रखोगे फ्यूचर में फिर डांटोगे कि मैम ने क्या पढ़ा दिया था। ये सब एग्जाम्स के लिए आते ही हैं, तो आपको थोड़ा बहुत तो एग्जैक्टली याद रखना पड़ेगा एंड ये प्रैक्टिस से ही होगा। सो गॉर्डन ऑलपोर्ट 1961 में makes the point that personality is psychophysical. उन्होंने क्या पॉइंट बनाया कि ये साइकोफिजिकल है। ऑलरेडी मैं समझा चुकी हूँ, आपके दिमाग में चलता है और आपके बॉडी में वो रिएक्ट करता है। आपके दिमाग में जो चलता है बॉडी में वो रिएक्ट करता है। आप कभी अपना इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हो क्या?
सबके सामने कंट्रोल कर लो, फिर भी अपना बेड टाइम पे, बेड टाइम पे मतलब जब सोने जाते हो तब वो इमोशंस आप खुद ही एक्सप्रेस कर देते हो, खुद ही एक्सप्रेस कर देते हो, है ना। तो ये जो चीज़ है आप कभी भी सोच के सिर्फ माइंड में रख लोगे एंड एक्सप्रेस नहीं करोगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ये दोनों को मिला के होता है, एक है फिजिकल, दूसरा है साइकोलॉजिकल। एक दिमागी तौर पे चलेगा तो एक बॉडी के तौर पे चलेगा, तो दोनों के मिलाव पे जो भी कैरेक्टर बिल्ड होता है उसको हम personality बोलते हैं। Next point, biological and genetic phenomena. ये किसने बोला? बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बोलो, किसने बोला? अभी पढ़े थे प्रिंस, एम प्रिंस ने बोला था। एम प्रिंस ने क्या बोला? Biological and genetic phenomena do have an impact on personality. आप सिंपल समझ लो, बायोलॉजिकल जो कैरेक्टर्स हैं आपके अंदर और जेनेटिक्स जो कैरेक्टर्स हैं आपके अंदर, जो कि क्रोमोसोम्स है, गुणसूत्र हैं, जो कि गुण को धर के लाते हैं, पकड़ के लाएँगे, दबोच के लाएँगे, ठीक है, पेरेंट्स से दबोच के लाते हैं, उसी कैरेक्टर का जो इन्फ्लुएंस है, इसी कैरेक्टर का जो इन्फ्लुएंस है और इम्पैक्ट है वो personality में शो होता है। समझ आ गया? आपके व्यक्तित्व में शो होगा। आप दोनों जैसे ये सोच लो कि एक कपल है, ए एंड बी, एक कपल है, उनके अगर बच्चे होंगे, सपोज इनके बच्चे सोच लो स्मॉल ए स्मॉल बी है, एक बच्चा उसके पापा का जैसा है और एक बच्चा उसके मम्मा का जैसा है, ठीक है। क्यों ऐसा हुआ, किस लिए, कैसे जाने आप? उसके personality से ही जान रहे हो। तो उसका मतलब क्या हो गया कि ये कैरेक्टर उसने कहाँ से लाया? अपने पेरेंट्स से ही लाया, अपने पेरेंट्स से ही लाया। एक ने ज्यादा कैरेक्टर अपने फादर का लाया तो वो फादर जैसा personality को दिखा रहा है, एक ने अपने मदर जैसा ज्यादा कैरेक्टर को लाया इसलिए मदर जैसा कैरेक्टर को वो शो कर रहा है। एंड ये कैरेक्टर कैसे आया? जेनेटिक्स के थ्रू आया। तो इसलिए इसको बोला गया बायोलॉजिकल जो कि बॉडीली आता है, जेनेटिक जो गुणसूत्र के थ्रू आता है, तो उसी के इन्फ्लुएंस से personality बिल्ड होता है। अभी एक वर्ड हमने पढ़ा था, personality इज डायनामिक, मतलब ये चेंज हो सकता है। सपोज एक बच्चा बचपन में बहुत ही शाय था, बहुत ही डरा हुआ रहता था, सहमा हुआ रहता था, बट जैसे ही बड़ा हो गया वो लोगों से इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ, मोटिवेटेड हुआ कि वो बहुत ज़्यादा ओपन अप हो गया, वो सब कुछ कर सकता है, वो उसके अंदर से डर चला गया, साइनेस चला गया। तो ये जो पॉइंट है ना, हम उसी को शो कर सकते हैं कि ये डायनामिक है, कैसे वो बचपन में था, कैसे वो अब है। देखो कैरेक्टर कितना वेरिएशन शो कर रहा है या चेंजेस शो कर रहा है। फिर आया personality इज गोल डायरेक्टेड। अच्छा, यहाँ पे जब भी आप वर्ड सुनो कि गोल, गोल मीन्स होता है लाइफ का गोल, एम्स, आपका जो एम्स है उसको आप जब एम बना लेते हो उसके अकॉर्डिंग खुद को मोल्ड करते हो, मॉडिफाई करते हो ना, खुद को बदलाते हो, तो वही तो personality है, वही personality है। आप खुद को अपने एम के अकॉर्डिंग, अपने गोल को अचीव करने के लिए खुद को चेंज कर रहे हो, ठीक है। तो ये गोल डायरेक्टेड है। Next point, personality also maintains uniqueness characters और बिहेवियरल कैरेक्टर्स। देखो अभी कुछ लोग होते हैं जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड रहती हूँ बाय आवर विवेकानंद, जो हमारे विवेकानंद जी थे उनके जो पॉइंट्स थे उनसे, सुभाष चंद्र बोस से, खुदीराम जो थे उनसे, ऐसे कुछ कुछ फ्रीडम फाइटर्स हैं जो भी हमें इन्फ्लुएंस करते हैं। एजुकेशनिस्ट जो doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji, B R Ambedkar ji, कितने पर्सन्स रह चुके हैं, उनके जो थॉट्स थे हमें इम्पैक्ट करते हैं या इन्फ्लुएंस्ड करते हैं। तो उनसे जैसे हम इन्फ्लुएंस्ड हो गए तो वो कैरेक्टर मैं अपने अंदर लेना चाहूँगी कि नहीं? यस ऑब्वियस, मैं कुछ बेटर ऑप्शन तो लूँगी ना कि अपने आप को मोल्ड करना है, एक ढांचे में ढालना है, एक अच्छा पर्सन बनाना है। तो जैसे पर्सन, एक पर्सन अपना एबिलिटी दिखाता है तो इसको हम personality बोलते हैं। एक पर्सन अगर अपना एबिलिटी दिखा रहा है तो उसको ही हम personality बोलते हैं। तो उससे हमारा कुछ यूनिक कैरेक्टर बनता है या हम उसको लेते हैं। आइदर ये इनेट हो सकता है या फिर एक्वायर्ड हो सकता है। आइदर अपने पेरेंट्स से आप ला सकते हो या फिर समय के साथ साथ खुद में ही चेंजेस कर सकते हो, एनवायरनमेंट से इन्फ्लुएंस्ड होके चेंज कर सकते हो। तो ये सारा जो चीज़ है उसी के ऊपर यूनिकनेस कैरेक्टर्स बोला गया। यूनिक रहेगा, जो भी कैरेक्टर आप में है वो यूनिक ही रहता है। Personality also has the ability to adjust with the society called sociability. Sociability जिसको आपने सामाजिकरण भी बोला था, वही है। आप सोसाइटी में एडजस्ट करने का कैपेसिटी बिल्ड कर रहे हो खुद में, ये भी एक यूनिक एबिलिटी है। सोसाइटी में सबको ही एडजस्ट नहीं कर पाते, तो उस अकॉर्डिंग ये हो गया सोशिएबिलिटी। फिर देखो, ये good personality means adjust with the environment होगा, ये एनवायरनमेंट होगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना because word missing हो गया है। अगर भूल गए, किसी को याद नहीं आया, स्किप करना, नेक्स्ट टाइम मुझे पूछना, मैं बता दूँगी। वहाँ पे एनवायरनमेंट लिखना है, ठीक है। एक गुड personality क्या होता है पता है? जो हमेशा हर कोई, हर कोई एनवायरनमेंट में घुल मिल नहीं जाता। तो जो पर्सन हमेशा एनवायरनमेंट के लिए अच्छा चाहता है एंड कोई भी एनवायरनमेंट में एडजस्ट हो सकता है, उसी को ही हम गुड personality बोलते हैं। Then personality is whole rather than its parts. आप बोल सकते हो क्या personality थोड़े थोड़े पार्ट में होता है? मतलब आपने एक आधा बिस्किट खाया एंड बिस्किट को छोड़ दिया, ठीक है, वो personality है क्या? नहीं, आप कंप्लीटली खुद को मॉडिफाई करो, कंप्लीटली मॉडिफाई, जो भी एक कैरेक्टर हो आप में टोटल मॉडिफाई हो जाएगा। That means ऐसा नहीं है कि एक कैरेक्टर आज आया फिर चेंज नेक्स्ट डे, फिर चेंज हो गया उसके नेक्स्ट डे, फिर चेंज हो गया उसके नेक्स्ट डे, ऐसा हो नहीं सकता। तो ये कंप्लीटली एक कैरेक्टर आप में चेंज हो जाते हैं।
Personality comprises of heredity and environment. तो समझ आ रहा है, याद आया क्या है? D equals to H into E। हाँ, D equals to H into E, heredity into environment का प्रोडक्ट जो होता है ना, उसका जो मिला जुला जो रिजल्ट है, प्रोडक्ट का जो रिजल्ट निकलेगा, उसी का मतलब होता है डेवलपमेंट। तो personalitydevelopment भी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल एस्पेक्ट्स में आता है। मैंने पढ़ाया था आपको बिहेवियरल एस्पेक्ट्स जो लास्ट में था, याद करो, जो इन टोटलिटी में एक पर्सन में जो बदलाव आते हैं उसको हम बिहेवियरल एस्पेक्ट्स बोलते हैं। जो आपके, अ, प्रकृति में आपके जो शारीरिक विकास हो गए या संज्ञा, अ, संज्ञानात्मक विकास हो गए, सांवेगिक विकास हो गए, जो भी विकास हो गए, उसके लास्ट में आप क्या बनते हो, एक अच्छा इंसान बनते हो। तो ये जो इंसान बनने का जो जर्नी है, बिहेवियर में जो चेंजेस आते हैं, उसी को ही हम personality बोल रहे हैं। एंड ये personality भी कैसा बिल्ड होता है, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट के गुणात्मक, गुणात्मक जो प्रोडक्ट है या गुणात्मक जो, अ, मूल्यांकन होगा उसी से ही बनेगा। ये दोनों को आप गुनोगे या फिर मल्टीप्लाई करोगे तभी जाके आपका personality होलसम में आएगा, टोटल में आएगा। Personality is made up of traits. Personality characters को कैरी कर रहा है ना, इसलिए इसमें बहुत सारे गुण रहते हैं, यूनिक सेट ऑफ कैरेक्टर्स रहता है, यूनिक सेट ऑफ ट्रेट्स रहता है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अभी देखो मीनिंग लैटिन वर्ड से आया है, पर्सोना, इसका जो मेन वर्ड था, लैटिन वर्ड था, वो क्या है, persona. The mask own by actors while playing their role in the drama. Simply देखो लैटिन में इसको क्या बोल लिए हमने, लैटिन में हमने बोल लिए कि एक एक्टर जैसे मुखौटा पहनता है, मास्क पहनता है अपने चेहरे पे, एंड वो अपना ड्रामा एक्टिंग स्किल दिखाता है सबके सामने। वैसे ही ये सोच लो, ये एनवायरनमेंट जो है, ये जो पूरा अर्थ है, एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जहाँ पे आप लोग क्या हो, एक एक्टर एक्ट्रेसेस हो, एंड आपको अपना रोल प्ले करना पड़ रहा है। जो रोल प्ले करने के लिए जो जो कैरेक्टर आप कैरी करते हो वही आपका personality है। जैसे आप किसी के मदर हो या किसी के फादर हो, किसी के बेटे हो, बेटी हो, या फिर मम, अ, मतलब बहन हो, फ्रेंड हो, ऐसा कुछ कुछ है। तो ये सारे आपके personality ही है कि आप डिफरेंट पर्सन्स के सामने डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को शो कर रहे हैं। ठीक है, ये हो गया आपका मीनिंग, थोड़ा सा लिख देना है। अभी देखो personality का मैंने फुल फॉर्म दिया है, अगर याद रहा एग्जाम में देन आप लोग लिखना, अट्रैक्टिव करने के लिए दी हूँ, अदरवाइज कोई नीड नहीं है इसका। आप लोग अगर भूल भी जाओ चलेगा, इस पॉइंट को कोई इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा नहीं है एग्जाम के लिए। ठीक है, ऐसे में भी शॉर्ट क्वेश्चन एमसीक्यू स्टेट में भी पूछा नहीं जाएगा, ये ओनली एक्स्ट्रा रहता है। कुछ चीज़ें, कुछ बच्चे होते हैं जो एक्स्ट्रा नीड करते हैं अपने मार्क्स को और थोड़ा अच्छा करने के लिए, तो उनके लिए है बस। personality का पी मतलब क्या होता है? परसेप्शन कैपेसिटी, किसी चीज को अधिग्रहण में लाना, अपने अंदर लाना। जैसे कि कोई बच्चा अगर बोल रहा है कि मेरा इंग्लिश अच्छा नहीं होता, सो चलो कोई बात नहीं, उसको हम डेली प्रैक्टिस करेंगे एंड एक दिन ऐसा आएगा जब इंग्लिश बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है, इंग्लिश बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये एक परसेप्शन कैपेसिटी है जिसको हमने रिसीव किया, ग्रहण, आपका ग्रहण कैपेसिटी है, आप किसी चीज को पकड़ सकते हो, अपने अंदर ला सकते हो। फिर आया E, E for emotional maturity. Maturation के साथ साथ इमोशनल पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर भी आपका कैप्चर होना चाहिए। आप हमेशा, कुछ लोग होते हैं ना, कुछ भी थोड़ा डांट दो रोना स्टार्ट करेंगे, या फिर कुछ लोगों का एंगर बहुत ज़्यादा होता है, बहुत जल्दी वो एंग्री हो जाते हैं, जस्ट लाइक क्यों हुआ ऐसा, क्यों होगा, कैसा होगा, क्यों मैं करूं ऐसा, मतलब जस्ट लाइक वो नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू में आ गया। तो ऐसे पॉजिटिव नेगेटिव इमोशंस के ऊपर भी अपना ग्रिप लाना। R for responsiveness, responsiveness to the situation. कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी अवस्था आए, कोई भी ऐसा वर्क आए या फिर ऐसा आपको प्रॉब्लम लगे, तो उसका आप सोल्यूशन ढूंढोगे, ठीक है। ये होता आपका पॉजिटिव personality, आप उसका सोल्यूशन ढूंढेंगे, रेस्पॉन्स दोगे उसका पॉजिटिव वे में। नहीं मैं डर लग रहा है भाई मैं छोड़ के भागूंगा या भागूंगी, ऐसा नहीं करना है। तो ये होता है आपका P E R. S for sociability, society के साथ एडजस्ट करना है, तो वो एबिलिटी डेवलप हो गया तो आप सोशिएबिलिटी हो गए, ये भी एक personality का कैरेक्टर है। ओरिजिनलिटी, ऑलवेज ट्राई करना कि आपको 10-12 मुखौटा नहीं पहनना पड़े, आप एक ही मुखौटे में ओरिजिनलिटी अपना शो करो, तो वो बेस्ट ऑप्शन रहता है कि हर एक पर्सन को, हर एक पर्सन को वो शो होने से इजी रहता है आपको डिस्कशन करने में, उसके साथ रिलेशनशिप मेंटेन करने में। एंड फॉर न्यूट्रलिटी, आप ऐसे नहीं बनना जो एक एक लोग होते हैं ना, एक के पास आ, कुछ बोलते हैं, दूसरे के पास जाके उसी का पॉइंट को चेंज करके बोल देंगे, तो ये पर्सन नहीं बनना है। मतलब हमें वो दोनों साइड में जो चलते हैं उसको नहीं बोलना है। अभी बोलोगे तो गाली आएगा, तो वो गाली को तो बक नहीं सकते, यहाँ पे क्लास है, सो आप लोग समझ जाओगे कि एक पर्सन अगर बहुत जगह पे चुगली करता है, राइट, ये वर्ड आ गया, चुगली करता है, तो हम उस personality को बोल रहे हैं कि चेंज करके न्यूट्रल रहना सीखो, मतलब सबके सामने एक ही रहना है। मेरा अगर नंबर एक है तो मैं सबके लिए ही एक रहूंगी, दूसरा नहीं बनूंगी। ये हो गया न्यूट्रलिटी। फिर देखो ए फॉर अपीयरेंस, अपीयरेंस आपका जो अपीयरेंस रहता है, आप चाहो तो आपका अपीयरेंस पॉजिटिव रख सकते हो, आप चाहो तो आपका अपीयरेंस नेगेटिव रख सकते हो, या फिर न्यूट्रल में रख सकते हो, या फिर आप ऐसे अपीयरेंस रखो जो सबको हैप्पी दे, हैप्पीनेस रखे। सो, अभी जो पॉइंट आ रहा है नेक्स्ट, L, L for leadership feeling. Always try करना, अ, किसी को ना हो सके खुद को लीड आउट करो, खुद को लीड आउट करो। आपका जो personality है ना, उसी को थिंक कर लेना है कि आपका जो personality है वो एक एक इंसान जैसा है, वो एक एक पर्सन जैसा है, ठीक है। देखो personality, तो पर्सोना मीन्स आप जानते हो एक एक्टर जब मास्क पहनता है एंड ड्रामा करता है तो उसको हम personality बोलते हैं। तो आपका ईच कैरेक्टर को आप सोच लो एक एक आपके दुश्मन है, ठीक है, जो नेगेटिव है, तो उसको जब आप चेंज करते हो, उसको जब लीड आउट करके सही दिशा दिखाते हो, तो उसको हम बोलते हैं leadership feeling. Then I for integrated, integrated मतलब जोड़ना, कैरेक्टर्स को जोड़ना। अभी मुझे आपके अंदर एक, अ, पॉजिटिव कैरेक्टर दिख रहा है, किसी और के अंदर मुझे थोड़ा नेगेटिव कैरेक्टर दिख रहा है, किसी और के अंदर थोड़ा सा न्यूट्रल कैरेक्टर दिख रहा है, तो मैं क्या करूंगी, सारे कैरेक्टर्स को जोड़ के एक अच्छा कैरेक्टर बिल्ड करूंगी एंड ट्राई करूंगी आप लोगों के अंदर इनपुट करने के लिए, because मैं एक टीचर हूँ एंड बच्चे छोटे रहते हैं, तो ये चीज़ भी आपको करना पड़ता है उनको सिखाने के लिए कि क्या इंटीग्रेशन होता है। इंटीग्रेशन मीन्स यहाँ पे हम इंटीग्रेशन बोल रहे हैं एक दूसरे को जोड़ना, मतलब एक कैरेक्टर को दूसरे कैरेक्टर के साथ जोड़ना। अभी देखो नेक्स्ट टी फॉर टेंडेंसी, बार बार जो होता है, बार बार जो होता है उसको हम टेंडेंसी बोलते हैं। वाई फॉर यंग, आपको personality में ऑलवेज जब आप थिंकिंग कर रहे हो ना, आउटडेटेड नहीं बनना है, यंग जनरेशन के साथ भी चलना है, खुद को यंग बना के रखो। जब आप स्कूल में पढ़ा रहे हो तो खुद को थिंक करना कि हम क्यों डांटते हैं छोटे बच्चों को, क्यों वो ऐसे बिहेव कर रहे हैं, क्यों उनके अंदर ऐसे चेंजेस आ रहे हैं, तो खुद को भी उसी सिचुएशन को फील करना, उसी सिचुएशन में खुद को ले जाओ, फील करो बच्चों के जैसा, एक टाइम पे 10 मिनट के लिए चाहे बच्चा जैसा फील करो एंड उसके अंदर जो है उसको निकालो, समझो एंड then मॉडिफाई करो। तो यही कैरेक्टर होता है कि personality कैसे मॉडिफाई होंगे, कैसे चेंजेस होंगे एंड क्या मीनिंग है। तो देखो पूरा इंपॉर्टेंट सा चीज़ तो था, बट आप अगर भूल जाए एग्जाम में तो चलेगा, उसको छोड़ देना। अगर किसी को अच्छा लगा तो उसको माइंड में रखो एंड अगर जो माइंड में रखते हो एंड एक्सप्लेन करने का आपके पास कैपेबिलिटी है, एबिलिटी है, तो देखो आपको कैरेक्टर्स भी याद नहीं रखने पड़ेंगे। Personality का जो एक एक अल्फाबेट बता रहा है ना, उसी को एक्सप्लेन कर दो, आपके सारे characteristics एंड कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, यही पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, डेवलपमेंट ऑफ personality. देखो अभी जो ये चीज़ है ना, कितने टाइप के personality में डेवलपमेंट होता है। फर्स्ट है फिजिक, देन केमिक। अगर किसी को जानना है पूरा टर्म्स में तो ये फिजिकल होगा, ये केमिकल होगा, ये एनवायरमेंटल होगा, ये लर्निंग होगा। लर्निंग देखो सबसे लास्ट में रखा गया, किसी को भी मॉडिफाई करना चाहते हो ना वो लर्निंग ही करेगा। आप जो हर दिन every day, I can see something, सराउंडिंग अस। और सपोज आपने एक फ्लावर को ही देखा, तो जब आप आँखें खोल के फ्लावर को देखते हो तो क्या रिसीव कर रहे हो, तो उसमें आप रिसीव कर रहे हो अच्छा ये फ्लावर का फ्रेगनेंस ऐसा है, ये कलर ऐसा है, कितना स्वीट मेमोरीज आपको दे रहा है, कितना इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ये भी लर्निंग ही होता है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ लर्निंग्स होते हैं। आप एवरीडे जो भी देखते हो वो लर्निंग ही है, वो आप सीख जाते हो, वो आपके दिमाग में in, as an information store होता है। तो यहाँ पे वन बाय वन देखेंगे, physical, chemical, environment and learning. So पहले एक छोटा सा डायग्राम था, ये हो गया आपका डायग्रामेटिक, जो भी आपको देना था दे दिया आपने। उसके बाद आप एक्सप्लेन करोगे। अगर उस पॉइंट को आप समझा नहीं सके तो ये पॉइंट को समझना है। personality जो फैक्टर्स है, फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग personalitydevelopment, ठीक है, कौन से फैक्टर्स होंगे? पहला तो बायोलॉजिकल फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करता है, बहुत इंपॉर्टेंट सा चीज़ है। मैं एग्जांपल्स के तौर पे आपको बताते ही रहती हूँ बार-बार कि ऑलरेडी बायोलॉजिकल जो चीज़ें हैं, आप दो, आपके अगर सपोज आपके घर में दो बच्चे हैं एंड दोनों बच्चे, अ, एक ही पेरेंट से बिलोंग करते हैं, मतलब एक ही पेरेंट के हैं, तो क्या उनका personality सेम होगा? कभी नहीं होता, वो ऑलवेज डिफर ही करता है। इवन इफ वो ट्विंस क्यों ना हो जाए, फिर भी चेंज हो जाता है, डिफर करता है। तो ये बायोलॉजिकल फैक्टर है। सोशियोलॉजिकल फैक्टर मीन्स सोसाइटी इन्फ्लुएंस करेगा। सपोज आपका बेटा या बच्चा बहुत ही टैलेंटेड था, वो बहुत कुछ सीख पाता, सब कुछ करता, बट ड्यू टू रिस्पॉन्सिबिलिटी जो उसको लेना पड़ा एंड बाहर जाना पड़ा, वो स्कूल नहीं जा पाया एंड सोसाइटी से उसने लर्न किया कि पैसा इंपॉर्टेंट है, तो मे बी उसका कैरेक्टर उसके वजह से चेंज हो सकता है। वो एवरीडे देख रहा है कि लोग झगड़े कर रहे हैं, किसी चीज़ को छीन रहे हैं, तो वो चीज़ भी वो सीख रहा है, उससे भी इन्फ्लुएंस हो सकता है। सोशियोलॉजिकल फैक्टर। साइकोलॉजिकल, उसके दिमागी तौर पे उस पे क्या प्रेशर डाल रहा है, क्या एक चीज आप कर रहे हो, सपोज, सपोज थिंक कर लो कि, अ, अभी का एक एड भी आता है टीवी में, बहुत ही अच्छा सा एड आता है कि एक, अ, टीनेजर, अ, बच्चा है, लड़का है, वो किसी पे, किसी लड़कियों पे फूल फेंक रहा है, पत्ते फेंक रहा है, पेन फेंक रहा है, ऐसा फेंक रहा है। उसके मदर ने उसको समझाया, पता है कल दो लड़के मुझे पॉपकॉर्न फेंक रहे थे एंड उन्होंने मुझे अब्यूज किया, ऐसा बताया। तो क्या हुआ, लड़के को गुस्सा आया एंड उसको समझ आया कि वो कहाँ पे रॉन्ग था, कौन सा वो वर्क कर रहा था वो रॉन्ग था। तो ये हो गया आपका एक साइकोलॉजिकल फैक्टर। वो पहले सोसाइटी से ही देखा, वो सीख लिया, उसने इतना जज किया था कि अपने मदर या बहन के साथ खराब नहीं करना है, बाकी सारे लोगों के साथ वो खराब कर सकता है। बट जब उसके मदर ने बोला कि दूसरे लोगों ने हमारे साथ ऐसा किया, तो वो खुद को मॉडिफाई किया। यही सारे हैं साइकोलॉजिकल फैक्टर जो दिमागी तौर पे चेंज करते हैं किसी भी बच्चे को या किसी भी पर्सन को। ह्यूमन बींग्स में ये चेंजेस, अ, होते ही रहते हैं, ये ऐसा नहीं है कि स्टॉप हो जाएँगे, ये कंटिन्यू रहता है, अ, स्टिल हम लोग जब तक जिंदा है तब तक ही चलता है। किसी को भी आप जो बोलते हो ना ब्रेन वॉश कर दिया आपने, चेंज कर दिया, वही होता है personality को चेंज करना।
फिर देखो बायोलॉजिकल फैक्टर में हमने तीन पॉइंट्स को रखा है, फिजिकल, केमिकल, नर्वस सिस्टम। अभी नर्वस सिस्टम ऑलरेडी मैंने सीएनएस आपको समझाया था, सेंट्रल नर्वस सिस्टम आपके दिमाग में जो स्नायु हैं, इंद्रिय हैं, जो सेंसर्स हैं, वर्क करते हैं, इसी के चलते वर्क करते हैं। आप जो मूव करते हो, सोचते हो, समझते हो, सारा कुछ करते हो, ये नर्वस सिस्टम के ही वजह से होता है। केमिकल कभी-कभी होता है ना, कुछ केमिकल्स ले लिया, कुछ पॉजिटिव केमिकल्स होते हैं, कुछ नेगेटिव केमिकल्स भी होते हैं। अभी बोलोगे मैम पॉजिटिव नेगेटिव में क्या आएगा, चलो मैं आपको समझाती हूँ। अल्कोहल, ड्रग्स, सिगरेट। अभी देखो मेडिसिन्स को भी हम ड्रग्स ही बोलते हैं। कोई भी मेडिसिन को एक्सेसिव ले रहे हो तो वो ड्रग्स का काम करेगा, आपके बॉडी को हार्म ही करता है, वो चाहे कोई छोटा ही मेडिसिन क्यों ना हो, ठीक है, कम पावर का क्यों नहीं हो। जैसे कि आप हमेशा क्या करते हो, कभी भी आपको बॉडी में इशू होता है, पेन होता है तो पेन किलर ले लेते हो, किसी को बिना बताए एडवाइस लिए, फिजिशियन से एडवाइस लिए आप मेडिसिन ले लेते हो। तो इसके वजह से क्या होता है, इसके वजह से क्या होता है कि हमें प्रॉब्लम स्टार्ट होता है, फिजिकल इश्यूज आते हैं, हमारे बॉडी में डिफॉर्मिटी आता है, या फिर हमारे बाल झड़ेंगे, कुछ भी हो सकता है, बॉडीली इश्यूज आते हैं। तो ये एक हम बोल सकते हैं कि केमिकल प्रॉब्लम आया, केमिकल की वजह से हमारे बॉडी में इश्यूज आया, जिसकी वजह से फिजिकल चेंजेस भी हो सकते हैं। ये सारा भी आपका कैरेक्टरिस्टिक्स को, personality को चेंज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मैं फटाफट से समझा रही हूँ, आप लोग पढ़ के और भी समझना, ठीक है। फिर नहीं समझ आया फिर बताऊंगी, मैं एग्जाम्पल के साथ समझा रही हूँ। ओके, फिर देखो यहाँ पे सोशियोलॉजिकल फैक्टर, कल मैंने बताया था आपको इंपॉर्टेंट सा चीज कि there are two type of agency, दो टाइप के एजेंसी होते हैं, एक होता है प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी। जो प्राइमरी एजेंसी है वो होता है प्राथमिक। प्राथमिक जो मुख्यतः आपके, अ, कैरेक्टर को चेंज करने में हेल्प करता है, जैसे कि आपको बताता है कि ब्लड रिलेशन क्या है, फैमिली में कैसे रहना है, बॉन्डिंग क्या होता है, फैमिली स्टेटस क्या होता है, पापा का ऑक्यूपेशन जो होता है, पेरेंट्स का जो ऑक्यूपेशन होता है कैसे इन्फ्लुएंस करता है, ये जो बताता है वो होता है फैमिली, परिवार, परिवार वर्ग, ठीक है, परिवार वर्ग। तो अभी जो आपका होम है या फिर आपका जो फैमिली है ये प्राइमरी एजेंसी है। सेकेंडरी में कौन-कौन आते हैं? सेकेंडरी में देखो यहाँ पे एक ही मेंशन है, school, because school is the miniature society. School is the miniature society because यहाँ पे क्या है ना, बहुत सारे personality के लोग भी मिल जाते हैं, बहुत सारे कल्चर के भी लोग मिल जाते हैं, लैंग्वेज वेरिएशन, सॉरी वेरिएशन हो सके ऐसे भी पर्सन्स मिल जाए। तो यहाँ पे आप एवरीडे के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखो बहुत सारे पॉइंट्स को आप लर्न कर रहे हो, तो एक से ज़्यादा अगर आपको सीख रहे हो, बहुत ज़्यादा लोगों से मिल रहे हो, तो दैट इज सेकेंडरी एजेंसी, वो सेकेंडरी हो गया, द्वित-, मतलब द्वितीय तो हो जाएगा। एंड तृतीय में कुछ है ही नहीं, तृतीय तीसरा कुछ होता ही नहीं यहाँ पे। द्वितीय में और कौन-कौन सी चीज़ है जो अदर लोगों से आपको जुड़े, ऐसा कौन से हैं? फिल्म, फिल्म देखते हो, टेलीविजन, रेडियो, ठीक है ना, mass media, any type of mobile phone, uh, apps, जो भी ट्विटर है, फेसबुक है, सब कुछ जो आपको अपने ब्लड रिलेशन को छोड़ के भी दूसरे लोगों से जोड़ता है, सोशलाइज्ड करता है, उसको हम बोलते हैं secondary socialising agent. Secondary socialising agent. अभी सोशलाइजेशन एक इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है जो कि आपके बुक में, अ, दो दो बुक में मेंशन है, लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से है, एंड ये सब में कंपलसरी है, ठीक है, सारे बच्चों के लिए कंपलसरी है। तो स्कूल समझ गए, होम समझ गए, ये सोशलाइजिंग फैक्टर क्यों है वो भी समझ गए, जो आपको सोशलाइज्ड करता है, सोसाइटी के लॉजिक को बताता है, उसको कैसे मेंटेन करना है बताता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, सोशियोलॉजिकल फैक्टर बोलते हैं। अभी देखो, please mute up your microphone, then I will start again. Please mic को ऑन मत करो, अगर कोई इशू है सुनाई नहीं दे रहा तभी ऑन करना। आफ्टर दैट जैसे मैं डिस्कशन करने के लिए बोलूंगी तब मुझे जितना आपको पॉइंट आ रहा है बोलना, मैं समझा दूंगी। अभी देखो दो पॉइंट और भी एक्स्ट्रा आता है जो फैमिली एंड सोसाइटी से आप लर्न करते हैं। So this two things are language and culture, ठीक है, लैंग्वेज भाषा एवं कल्चर संस्कृति या कला बोल सकते हो, कला, कला संस्कृति। अभी सोसाइटी में जब हम, अ, ऐसे जगह पे हैं जहाँ पे मल्टीकल्चरल प्रोग्राम्स हो रहे हैं या फिर मल्टीपल लैंग्वेज वाले पर्सन्स हैं, तो उस टाइम पे हम क्या सीखेंगे, एक से ज़्यादा लैंग्वेज जानते हैं। तो आप लोग जैसे मल्टीपल लैंग्वेज जानते हो, कोई दो जानता होगा, तीन, कोई चार, कोई पांच। मैं जैसे चार लैंग्वेज जानती हूँ, इंग्लिश, बंगाली, उड़िया एंड हिंदी, ठीक है। अभी थोड़ा बहुत ऐसे ही संबलपुरी चल रहा है <laughs> तो ऐसा कोई मैटर नहीं है, मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। तो ऐसे मल्टीपल हम लैंग्वेज को लर्न करते हैं। कहाँ से लर्न किए? स्कूल से, घर से एंड सोसाइटी से। तो मैंने पहले ही बोल दिया, स्कूल मतलब विद्यालय आपका एक सामाजिक करण के लिए एक व्हीकल जैसा है, एक डिवाइस जैसा है, एक मोटरसाइकिल जैसा है जो कि आपको आगे की तरफ ले जाता है। उसमें अच्छे भी चीज़ होते हैं, बुरे भी चीज़ होते हैं, ठीक है। वैसे ही कल्चर भी है। देखो सोसाइटी में आप जब रहते हो, हम लोग ईद भी मना रहे हैं, हम लोग क्रिसमस भी सेलिब्रेट कर रहे हैं, हम दुर्गा पूजा भी घूमते हैं, हम सारे टाइप के बैसाखी को भी मनाते हैं। तो सारे टाइप का जब, अ, हम कल्चर को मिक्सअप कर रहे हैं, कल्चरल इंटीग्रेशन हो रहा है, तो वो भी सोसाइटी की वजह से हो रहा है एंड इसके वजह से भी आपके कैरेक्टर्स चेंजेस होते हैं। तो ये सोशियोलॉजिकल फैक्टर है। लास्ट देखो साइकोलॉजिकल फैक्टर, जो कि आपके इंटेलिजेंस हैं, आपके आईक्यू को चेंज करते हैं। कुछ कुछ ऐसे टीचर आते हैं ना लाइफ में जो आपको ऐसे बिल्ड कर दे, उसके बाद आप रुकोगे नहीं, लाइफ में आगे ही बढ़ते चलोगे। आपके माइंडसेट को ऐसा चेंज करेगा वो पर्सन कि आप और बैकवर्ड देखोगे ही नहीं, पीछे देखना ही नहीं है घूम के। तो ये आपका इंटेलिजेंस आईक्यू रिलेटेड है। वैसे ही मोटिवेशन, ये भी एक टाइप का मोटिवेशन भी है।
इमोशंस, कभी-कभी होता है ना हम डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। क्या है ना, मुझे कोई लड़की छोड़ के चली गई, मुझे कोई लड़का छोड़ के चला गया, मेरा डिवोर्स हो गया, ये वो बोल के हम कुछ दिनों तक रोते हैं रोते हैं, उसके वजह से आइदर हमारा बहुत अच्छा हो जाएगा या फिर बुरा हो जाता है। ये भी एक इमोशन है। मैं एक एग्जाम्पल दी, वैसे बहुत करीबी रिश्तेदारों के डेथ से भी होता है, किसी के, अ, अ, फैमिली इश्यूज की वजह से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है तो पढ़ाई छूट जाता है। बहुत सारे इमोशंस हैं, ऐसा एक इमोशंस नहीं है, बहुत सारे हैं। फिजिकल इमोशंस हैं, मेंटल इमोशंस हैं, बहुत सारे जुड़े हुए हैं। उसी के ऊपर और एक पॉइंट डिपेंड करता है, एटीट्यूड। एटीट्यूड भी बोल सकते हैं, एटीट्यूड भी बोल सकते हो, जो आपको बेटर लगे, ठीक है। आपका इमोशंस के ऊपर ही डिपेंड करता है ये कैरेक्टर भी। आप किसी पर्सन को कैसा रूडली बिहेव करते हो, किसी को आप सॉफ्टली बिहेव करते हो, किसी को आप समझ लेते हो तो किसी को आप समझना चाहते भी नहीं हो। ये पॉइंट्स है। इंटरेस्ट, अभी इंटरेस्ट कब आता है? जब वो काम से आपको लगाव हो, प्यार हो, लव हो। मतलब जस्ट मुझे डांस पसंद है, मुझे गाना पसंद है, मुझे पढ़ाई करना पसंद है, मुझे कुकिंग पसंद है, तो मेरा इंटरेस्ट उस चीज़ों में बहुत ज़्यादा होगा, मैं एक्टिव रहूँगी उस पेज में। अगर मुझे वो चीज़ पसंद नहीं है तो मैं इनएक्टिव हो जाऊँगी, मैं नहीं करूँगी वो चीज़। तो ये इंटरेस्ट है। लास्ट, सेंटिमेंट होता है ना, कुछ इमोशनल पॉइंट ऑफ व्यू जो कनेक्शन बिल्ड करता है, बोलते हैं ना दिलों का, आ, मतलब दिल जुड़ गया <laughs> दिल मिल गया यहाँ पे। तो ये जो पॉइंट होता है ना, ये सेंटिमेंट्स हैं। कभी-कभी होते हैं कुछ टीचर्स अपने बच्चों को, मतलब अपने, आ, मतलब अपने स्टूडेंट्स को अपने बच्चे जैसा मानते हैं, तो जब उनको ग्रो कर देते हैं, जब उसके बाद 10 साल 20 साल बाद वही बच्चे रिटर्न आके उनको कुछ बताते हैं कि सर आपके वजह से ऐसा हुआ, तो उस टाइम पे जो इमोशंस क्रिएट होता है उसको हम सेंटिमेंट बोलते हैं, ठीक है। अभी सेंटिमेंट्स बहुत टाइप के होते हैं, बहुत एग्जाम्पल्स हैं इसके, मैंने एक एग्जाम्पल दिया, ठीक है। ये पॉइंट्स हो गया आपका जो फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करता है आपके personality को, आपके ग्रोथ, हाइट, आपके माइंडसेट को, आपका बोलने चालने का ढंग, आपका स्टाइल्स को, सब कुछ को चेंज कर सकता है, तो वो है, ठीक है। ये पॉइंट्स को मैंने समझा दिया, आप पढ़ लोगे क्योंकि यही पॉइंट्स अंदर भी लिखा गया, मेरे ही नोट्स है, मैंने बनाया तो यही पॉइंट अंदर लिखा गया। अब ना personalityassessment टेक्निक्स में आ जाता है। टेक्निक्स क्या है, ठीक है। टेक्निक्स, टेक्निक्स क्या होता है बोलो तो, वन काइंड ऑफ स्किल होता है जहाँ पे अपना ना आपने क्या किया, यूनिक चीज़ों को एसेस करने के लिए, असेसमेंट को आप नॉर्मली बोल लो मूल्यांकन, ठीक है। मूल्यांकन मीन्स एक्चुअली इवैल्यूएट करना, जज करना। तो उसी के जब मार्किंग कर देते हो, किसी को लेवल्ड अप कर देते हो, एंड उसके बाद जब प्रमोशन देना है या जज करना है कि आइदर वो गुड है या बैड है, तो उस चीज़ को हम असेसमेंट बोलते हैं। To assess something, to assess the performance, to assess the ability, किसी के एबिलिटी को जज करना रहता है, किसी के आईक्यू को जज कर रहे हो तो वो असेसमेंट होता है। अभी देखो personality को हमें क्या डिफरेंट टेक्निक्स के साथ असेस करना है, तो यहाँ पे दो टाइप के टेक्निक्स हैं, एक है नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक, एक है प्रोजेक्टिव टेक्निक।
नॉन प्रोजेक्टिव एंड प्रोजेक्टिव। अभी सब्जेक्टिव मेथड्स, ऑब्जेक्टिव मेथड्स किसके अंदर आ जाते हैं? नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक्स में। अभी हिंदी बच्चे बोलेंगे मैम इसका हिंदी क्या होगा, तो बच्चे आप लोगों का हिंदी क्या होगा वो ऑलरेडी मैंने हिंदी में भी नोट्स दे दिया है, उसमें देखोगे। जहाँ तो personalityassessment टेक्निक्स में दो टाइप का है, याद रख लेना। एक है non projective technique, projective technique. मैंने हिंदी बच्चे को बोला कि आप लोग इंग्लिश में ही उसको याद कर लेना। छोटा-छोटा चीज़ है जो अट्रैक्टिव करने के लिए किसी पर्सन को आप दिखाना चाहते हो कि हाँ आपके पास भी कैलिबर है, थोड़ा आप अच्छा लिख, लिख सकते हो, तो इंग्लिश में कुछ कुछ वर्ड्स को याद कर लो। ये होता है ना आपका कॉन्फिडेंस लेवल को और बढ़ाएगा, ठीक है, उससे आप और अच्छा सीखोगे। तो देखो personalityassessment टेक्निक्स में जो सब्जेक्टिव मेथड्स हैं, इसमें ना बहुत सारे मेथड्स मैं दिखाई हूँ, एंड ये मेथड्स आपके ना, अ, जो पेडागॉजीज, पेडागॉजीज इतना दिनों से आप लोग हो रहे थे क्या क्या लेना है क्या नहीं लेना है, इसमें भी वही सारे चीज़ हैं, ठीक है, उसमें भी यही सारे चीज़ हैं, यही सारे टॉपिक्स हैं। छोटे-छोटे पॉइंट्स में अभी आपको समझा रही हूँ फटाफट से। सब्जेक्टिव मेथड, जब सब्जेक्टिव का बात आता है तो आप समझ लो सब्जेक्टिव मीन्स थ्योरी बेस्ड, मतलब जिसको आप डिटेल में और बड़ा करके एक्सपांडिंग फॉर्म में कर सकते हो, तो दैट इज कॉल्ड सब्जेक्टिव। मतलब विषय को आलोचना करना, कोई भी विषय को बहुत गहराई से आलोचना करने को हम बोलते हैं सब्जेक्टिव मेथड। मेथड को आप विधि बोल सकते हो हिंदी में। सो डिटेल्ड एनालिसिस कोई भी चीज़ को करना चाहते हो, डिटेल पढ़ना चाहते हो, तो हम उसको सब्जेक्टिव मेथड बोलते हैं। तो देखो जस्ट लाइक किसी का केस हिस्ट्री पढ़ना है, ठीक है, केस हिस्ट्री पढ़ना है तो आप क्या करते हो, वो कहाँ का है, कैसा है, क्या किया है, क्या नहीं करता है, सब कुछ डिटेल देखते हो। तो केस हिस्ट्री में हम अगर किसी पर्सन का personality जज करते हैं तो केस हिस्ट्री बेटर रहता है कि उसका फैमिली बैकग्राउंड कैसा था, वो कैसा अभी क्या कर रहा था, क्यों वो ऐसा चेंज हुआ। तो ऑटोबायोग्राफी क्या है? ऑटोबायोग्राफी बोला गया किसी पर्सन के बारे में लिखना, इसको हम बोलते थे आत्मकहानी। आत्मकहानी किसी का स्टोरी को लिखना, किसी के लाइफ के जो भी हिस्ट्री है, स्टोरीज हैं, उसको पूरा फुल्ली लिखना, मतलब उसके ऊपर पढ़े हो, जस्ट लाइक महात्मा गांधी के ऊपर हमने लिखा, एक स्टोरी बनाया, तो हमें पूरा डिटेलली एनालिसिस करना पड़ेगा, फिर लिख सकते हैं। वैसे ही देखो सेल्फ रेटिंग, सेल्फ रेटिंग क्या आता है, खुद को जज करना, खुद को जज करना, सेल्फ रेटिंग मतलब इसको हम बोल सकते हैं सेल्फ असेसमेंट। खुद को आप जज करोगे कि पहले आप कैसे थे, अब आप कैसे हो, एंड उनके बेसिस पे, उसके बेसिस पे you will give your mark, एक रेटिंग मार्क देंगे कि हाँ मैं आ, पहले था टेन, आ, टेन के विदिन मैं फाइव रखा है और अभी का जो मैं हूँ वो टेन आउट ऑफ टेन रखा है। तो ये पॉइंट्स हैं।
देन देखो eliciting verbal response of the subject. Suppose एक बच्चे को आप पढ़ा रहे हो and you ask some question related to topic जो भी आपने पढ़ाया, ठीक है, आपने कुछ एक टॉपिक पढ़ाया उसके बेसिस पे उसको आपने कुछ क्वेश्चन किया, ये बच्चे ने पूरे अच्छे तरह से वो टॉपिक को पढ़ लिया है तो वो क्या करेगा, वो टॉपिक को अच्छे तरह से जानता है तो वो आंसर दे सकेगा। तो eliciting verbal response of the subject, कोई भी सब्जेक्ट के बारे में अगर आप वर्बली बोल सकते हो, डिटेलली बोल सकते हो, तो उसको हम बोलते हैं एलिसिटिंग वर्बल रिस्पॉन्स और responses of the subject. Questionnaires क्या होता है, बहुत सारे क्वेश्चन आस्क करना, जस्ट लाइक होता है ना किसी को आ, हिंदी में बोलते हैं तदंत करना, या फिर बोल सकते हो कि सपोज मैं आपको जानती नहीं हूँ, फॉर द फर्स्ट टाइम मैं आपसे मीट की हूँ, तो मैं क्या करूँगी, आपको मेरे सामने बिठाऊँगी and I ask some question, several question. Questionnaire बोला गया ना, बहुत सारे क्वेश्चंस रहेंगे इसमें एंड आप वन आफ्टर अनदर क्वेश्चन को आस्क करते जाओगे एंड आप उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जान जाओगे कि आप क्या हो, कैसे हो, किधर से आए हो, सब कुछ जान सकते हो। देखो फिर नेक्स्ट और एक स्केल है, ऐसा बनाया रहता है, ऐसा चार्ट जैसा, एटीट्यूड स्केल जानना है तो यहाँ पे कुछ कैरेक्टर्स मेंशन होते हैं कि एक पर्सन क्या क्या करता है। आप जो करते हो उसके ऊपर येस और नो मेंशन होगा, आपको टिक करते हुए जाना है, तो that is the attitude skills. Then आता है इन्वेंटोरीज। इन्वेंटोरीज एक डेवलपमेंटल वर्क होता है। क्या होता है, एक डेवलपमेंटल वर्क होता है, सॉरी डेवलपमेंटल वर्क होता है। अभी डेवलपमेंटल वे से आपका लाइफ पहले इस पॉइंट पे था, अभी ये लाइफ यहाँ तक जा रहा है, तो ग्रो किया ना, ग्रो किया। इसी ग्रोथ को जानने के लिए जो हम स्केल यूज करते हैं या फिर जो हम टेस्ट यूज करते हैं तो उसको हम इन्वेंटरीज बोलते हैं। नेक्स्ट देखो अनदर पॉइंट, इंटरव्यू। अच्छा, इंटरव्यू में क्या होता है ये तो सबको ही पता है, भाईवा सब दिए चुके हैं ना, पता है सबको, कॉलेज में तो भाईवा होता ही था और इंटरव्यू आप लोग फेस कर चुके हैं, तो इंटरव्यू में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते थे सब्जेक्ट रिलेटेड, तो इंटरव्यूज वही है। Aptitude test, normally aptitude test सब जानते हैं। And interest and inventories, interest inventories होता है कोई भी डेवलपमेंटल वर्क बट आपके इंटरेस्टिंग जोन में, जो आप जो जोन को पसंद करते हो, जिस फील्ड को आप पसंद करते हो, जिस वे में आप वर्क करना चाहते हो, उसी वे में वर्क करके आप उसको ग्रो करेंगे। तो ये सब्जेक्टिव मेथड है। अगर ऑब्जेक्टिव में चलते हैं तो ये है पर्सनालिटी इन्वेंटरीज। ऑब्जेक्टिव आ गया, छोटे छोटे पॉइंट से नापना, मतलब आपका पर्टिकुलर एक ही कैरेक्टर को मैं जज करूँगी, दस कैरेक्टर पूरा फुल्ली आपके ऊपर नहीं जज करना है, मुझे फुल्ली नहीं जानना है, टोटल मुझे एक कैरेक्टर चाहिए, उसी कैरेक्टर को मैं यहाँ पर जज करूँगी कि आइदर वो कैरेक्टर आप में है या नहीं है, उसको बोलते हैं पर्सनालिटी इन्वेंटरीज।
देन आया ऑब्जर्वेशन, इसको हिंदी में बोलते हैं अवलोकन। किसी को आप देख के, सपोज जैसे बोलता है ना जासूसी करना, हाँ, तो किसी को आप जज कर रहे हो, दो तीन दिन का समय दिया गया आपको, टाइम पीरियड के विदिन उसको पूरा फुल्ली जज करना है, उसमें क्या-क्या है चेंजेस या क्या-क्या कैरेक्टर्स है आपको बताना है, ये ऑब्जर्वेशन है। फिर आता है checklist. Checklist is somehow attitude scale के साथ सेम होता है। चेकलिस्ट में ऐसे एक पेज बनाया जाता है, उसमें कुछ कैरेक्टर मेंशन होते हैं, जो कैरेक्टर आप में प्रेजेंट है उसमें यस नो ऐसे करके मेंशन करते हुए चलना है। चेकलिस्ट भी एक तरह सा रेटिंग स्केल होता है। क्या होता है? रेटिंग स्केल। जैसे आप लोग खाना लाने के बाद रेटिंग्स देते हो, कोई गिफ्ट्स खरीदने के बाद रेटिंग्स देते हो, फीडबैक देते हो, वैसे ही है। किसी भी पर्सन को अगर फीडबैक देना हो तो हम चेकलिस्ट यूज करते हैं कि तुम में ये गुण है या नहीं है। नेक्स्ट रेटिंग स्केल ही आ गया, चेकलिस्ट का दूसरा भाई है रेटिंग स्केल। रेटिंग देना, दैट मीन्स आपका जो क्वालिटी है वो पुअर है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, या फिर आप नॉर्मल हो, गुड हो, uh, ऐसा जो जज करते हो, जैसे कि आपको ग्रेड पॉइंट्स मिलते हैं, तो वो रेटिंग स्केल होता है। देन देखो सोशियोग्राम, ये सोशियोग्राम होता है आपका जो सोशल एक्टिविटीज है या सोसाइटी में रहने के लिए जो भी आप एक्टिविटीज को शो करते हैं उसको अगर जज किया जाए तो उसको सोशियोग्राम बोलते हैं। Then last one, performance and situational test. कोई एक पर्टिकुलर सिचुएशन के बेसिस पे आपके परफॉर्मेंस को हम जज करेंगे। सपोज हमने एक सडन कोई एक प्रोग्राम बनाया, ठीक है, उसमें आपको एक घंटा पहले बोला गया कि इस सिचुएशन को तुम्हें हैंडल करके दिखाना है, तो उसके बेसिस पे जो टेस्ट होगा उसको हम परफॉर्मेंस एंड सिचुएशनल टेस्ट बोलेंगे। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स को एक्सप्लेन किया गया है वन आफ्टर अनदर। यहाँ पे चेकलिस्ट, रेटिंग स्केल। अभी देखो सोशियोग्राम को सोशियो डर्मा भी बोला जाता है, ड्रामा सॉरी सोशियो ड्रामा भी बोला जाता है, जो कि ऑडियंस रहते हैं। Please mute up your microphone, दो मिनट बस खत्म हो जाएगा। ठीक है, सपोज कुछ एक प्रॉब्लम को मैंने यहाँ पे रेज कर दिया, ठीक है, स्क्रीन पे मैंने कुछ प्रॉब्लम्स को रेज कर दिया। अभी जो पर्सन वहाँ पे खड़ा था सॉल्व करने के लिए वो सॉल्व कर रहा है, तो उसके वर्क के एबिलिटी के ऊपर जितने भी ऑडियंस हैं जो उसको ऑब्जर्व करे वो फीडबैक देंगे। तो ये जो चीज़ होता है कि उसका क्रिएटिव आइडियाज़ कितना है, वो कितना डिटेल्स में थिंक करता है, वो कैसा मॉडर्न लाइफ को शो कर रहा है या सोसाइटी को उसके साथ इंटीग्रेट कर रहा है, अगर ये सबको हम जज करते हैं तो उसको सोशियो ड्रामा बोलते हैं। हो गया। एंड लास्ट जो चीज़ है ना, ये पॉइंट है, हमने नॉन प्रोजेक्टिव एंड प्रोजेक्टिव दो टेक्निक्स को लगाए थे।
हमारा नॉन प्रोजेक्टिव जितना इंपॉर्टेंट था, आपका प्रोजेक्टिव टेक्निक्स उतना ही इंपॉर्टेंट है, बट थोड़ा बहुत हम लिख सकते हैं, ज़्यादा नहीं चाहिए, बुक में उतना ज़्यादा मेंशन नहीं है तो हम ज़्यादा नहीं जाएंगे। सो, यहाँ पे देखो प्रोजेक्टिव टेक्निक में क्या-क्या होता है, to evaluate unconscious behaviour of the individual. पहला लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लो, अनकॉन्शियस लिखा गया है, मतलब कॉन्शियस में आप जो करते हो उसको जज नहीं करना है, आप अनकॉन्शियस में जो कर देते हो। कभी-कभी होता है ना मिरेकल, अ, हो जाता है, मिरेकल बॉयज होते हैं, गर्ल्स होते हैं, जो कि करना नहीं चाहते थे बट फटाक से उनसे कुछ हो जाता है। सो that is unconscious, मतलब वो जानते नहीं है, वो चेतना में नहीं रहते हैं, बट सडनली कुछ हो गया, उन्होंने कुछ अच्छा कर दिया, तो उसी चीज को जज करना है। Total personality of an individual, पूरा प्रोजेक्शन करना है। आपके ऊपर मैं पॉइंट आउट कर रही हूँ तो ये हो गया प्रोजेक्शन, ठीक है। आपके तरफ हाथ मैंने दिखा दिया। अभी आप पूरे दिन में क्या-क्या करते हो, दस दिनों में क्या करते हो, तीस दिनों में क्या करते हो, आपका personality को मैं ऑल राउंड वे से जज कर रही हूँ या चेक कर रही हूँ। Relatively indefinite and unstructured stimuli, देखो अभी ना जो आपके अंदर स्टिमुलीज आ रहे हैं वो स्ट्रक्चर्ड है, मतलब आपको पता है कि अभी मैडम पढ़ा रही हैं, तो ये आपको टोटल इंफॉर्मेशन मिला हुआ है, आपके माइंड वो रिसीव कर सकता है, ये स्ट्रक्चर्ड है, बनाया गया है इसको। अगर कोई स्टिमुली ऐसे ही आ जाता है, फटाक से आ जाता है, आप जान नहीं पाते हो, तो उसको अनस्ट्रक्चर्ड स्टिमुली बोलते हैं। अननोइंगली जो आ जाता है, अनकंडीशनड वे में जो आ जाता है, उसके लिए कोई फिक्स टाइम पीरियड नहीं है, कंडीशन नहीं है, इनडेफिनाइट पीरियड में आता है। तो उस पॉइंट पे जो आप शो करते हो, जो कैरेक्टर आप शो करते हो, उसी कैरेक्टर को यहाँ पे हम जज कर रहे हैं। Unconsciously projects his own desire, देखो आप कभी अपने चेतना में नहीं हो एंड सडनली आप अपने फीलिंग्स को शो कर रहे हो, अ, अपने डिजायर को शो कर रहे हो, होप को शो कर रहे हो, या कभी-कभी हम रात को जब सोए रहते हैं देखते हो ना डर जाते हैं, हम्म, तो वो सारे चीजें कभी-कभी अपने विशेस को बता देते हो, कभी-कभी गलती से बड़बड़ाते हो, बोलते रहते हो, ये जो जितने कैरेक्टर्स हैं ये सारे अनकॉन्शियस वे में चलता है। तो उसी कैरेक्टर्स को जज करने के लिए यहाँ पे कुछ टेस्ट मैंने मेंशन किए हैं, ठीक है। ये टेस्ट, अ, जो है नॉर्मली हमने सिक्स टेस्ट को रखे। First one is ink blot test. इसको फर्स्ट जो डिस्कवर किए थे हरमन रोसाक ने, हरमन रोसाक ने। देखो आर थोड़ा सा साइलेंट रहेगा, रोसाक, रोसाक, ठीक है, रोसाक ने इसको डिस्कवर किया था। ये स्विस साइकाइट्रिस्ट है, ठीक है, मनोवैज्ञानिक हैं जो दिमागी तौर पे पेशेंट्स जो रहते थे उनके ऊपर वर्क करते थे, जो, अ, पागल हो गए हैं बोला जाता है। एक्चुअली पागल कोई नहीं है, उनका अनकॉन्शियस वे में जो स्टिमुलीज थे वो एक्टिव हो जाते हैं, उसी को हम बोलते हैं वो पागल हो गए हैं, उसको दिखा रहे हैं। तो उसी के ऊपर वो वर्क करते थे, इंक ब्लॉट टेस्ट। अभी नेक्स्ट है thematic appreciation test. Thematic appreciation test discover किए थे हेनरी मूरे ने।
इन 1943 हेनरी मूरे ने डिस्कवर किया था। एंड थीमेटिक जो है ये थीम बेस्ड प्रोग्राम है। बच्चे को जज करना है तो उसको एक थीम में दे दो, पहले उसको हैप्पीनेस मिलेगा, फिर वो अपना रियल जो टैलेंट है उसको वो शो करेगा या प्रोजेक्ट करेगा। नेक्स्ट है चिल्ड्रन एप्रिसिएशन टेस्ट। ये समझ लो, बच्चों को अप्रिशिएट करना है उनके वर्क पे, वो चाहे खराब क्यों ना करे अच्छा क्यों ना करे, सबको पॉजिटिवली अप्रिशिएट करना, वो उसमें पॉजिटिविटी बिल्ड होता है। सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट, ये तो जानते हो, वाक्य को पूर्ण करो, पूरे वाक्य में जो आधा अधूरा चीजें रहते हैं उसको कंप्लीट करना। नेक्स्ट है वर्ड एसोसिएशन। वर्ड क्या बोल रहे हो? Please mute up your microphone, last है। Word association test. Word association क्या है? एक वर्ड को दूसरे वर्ड से जोड़ना, एक मीनिंगफुल वे से चलना, ताकि लोगों को समझ आए कि इसमें वो क्या बताना चाहता है। हाँ, आप कभी-कभी ना आपके मुंह से कुछ-कुछ वर्ड्स आ जाते हैं जो कि आपने पहले कभी भी प्रोनाउंस नहीं किया था, एंड ये आप अनकॉन्शियस वे में ही करते हो, तो उसका कुछ अलग ही मीनिंग होगा। मे बी वो आपके, अ, हो सकता है कि जेनेटिकल कुछ, अ, जो आपके, अ, फोर फादर्स थे उनके यूज्ड वर्ड्स हैं, वो आ जाता है कभी-कभी माइंड में, तो ऐसे कुछ-कुछ चीज़ों को भी आप जज कर सकते हो। Last, story telling and story completion test. Story telling जानते हो? सपोज मैंने आपको आज एक स्टोरी बताया, तो मैं लास्ट में कुछ गैप छोड़ दूंगी एंड आपका क्रिएटिविटी लेवल को जज करने के लिए उसको बोलूंगी, आपको बोलूंगी कि उस स्टोरी को कंप्लीट करिए। Please complete the story with your own creative ideas. तो ये जो पॉइंट आया कि अपने क्रिएटिव आइडियाज को वहाँ पे ज्वाइन करके ये पूरा कंप्लीट करना है, तो ये चीज़ हो गया स्टोरी कंप्लीशन टेस्ट। तो इतना सारा चीज़ होता है, ठीक है, इतना सारा चीज़ होता है जो कि आपको पूरा personality के लिए इम्पॉर्टेंट है। Personality का assessment, कैरेक्टर, अ, जो भी उसका डेफिनेशन, मीनिंग, सब कुछ के लिए इम्पॉर्टेंट है। इतना कंप्लीट करने से ये कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन होगा, ठीक है। सो।